ओटीटी पे एक ऐसी मूवी रिलीज हुई है ना आज, जिसको मुझे लगता है कि मेरे देखने के बाद ना मैं अब अगले एक डेढ़ हफ्ते ना सिर्फ उसी मूवी के बारे में सोचता रहूंगा। बहुत सारे लोगों को इस मूवी के बारे में पता भी नहीं होगा। चुपचाप से आई है और ऐसा धमाका करके गई है ना मेरे दिमाग के अंदर कि मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि ऐसी मूवी बन भी सकती है। पहले मूवी का नाम बता देता हूँ, विजय सेतुपति की महाराजा आज ही रिलीज की गई है। अच्छी बात और बुरी बात दोनों ये है कि ओटीटी पे रिलीज की गई है। ये एक ऐसा सिनेमा है ना जिसको अगर मैं थिएटर में देखता ना तो शायद मैं अपने नाखून क्या उंगलियां भी चबा जाता। ऐसे ट्विस्ट टर्न्स, जिस जिसको भी थ्रिलर पसंद है ना, ये उसकी लाइफ का बेस्ट थ्रिलर होने वाला है। ये आप मेरे से आज लिख के ले लो। ऐसी मूवी है जिसको मिस मत कर जाना। अगर तुम मिस कर गए ना, अपनी लाइफ की सबसे बेस्ट थ्रिलर मूवी मिस करने वाले हो। ऐसे ट्विस्ट, ऐसे टर्न ना कि तुम्हारी जहां पे सोच खत्म होती है ना, वहां पे इस मूवी के डायरेक्टर की सोच शुरू होती है। मतलब अगर ये मूवी हॉलीवुड में रिलीज हुई होती ना तो शायद ये सबसे ज्यादा ऑस्कर जीतने वाली मूवी बन जाती। और अगर इंडिया को इस साल अपनी कोई मूवी ऑस्कर में भेजनी है तो I think this is the best option. ना Kalki ना पुष्पा, कोई मूवी इसके सामने स्टैंड नहीं करती है। इतनी बेहतरीन मूवी मैंने अपनी लाइफ में ऐसा थ्रिलर कभी नहीं देखा, ऐसा ट्विस्ट, ऐसा टर्न। और मूवी के अंदर जो विलेन लीड में है ना, आप सुन के शॉक हो जाओगे, अनुराग कश्यप। जी हाँ, विजय सेतुपति वर्सेस अनुराग कश्यप। और ऐसी आउटस्टैंडिंग एक्टिंग की है दोनों ने। डायरेक्टर तो अनुराग कश्यप है ही खतरनाक, साइको किलर के रूप में इतने जबरदस्त लग रहे हैं ना मूवी में कि आप भी एक बार के लिए सोच में पड़ जाओगे कि भाई ये सच्ची में डायरेक्टर है कि ये एक्टर ही है, और वो भी इतना ब्रिलियंट। हिंदी लवर्स के लिए अच्छी बात यह है कि ये मूवी डब करके रिलीज की गई है। और आई मैम, मतलब I am so in shock, so in terror, डर लग रहा है मुझे मूवी देखने के बाद कि ऐसा भी कुछ हो सकता है। मैं इतना ज्यादा रिलेट कर गया मूवी के साथ ना, चलते चलते। पहले बड़ी नॉर्मल सी स्टोरी चल रही थी और सडनली ऐसा रिलेशन आया, ऐसी कहानी घूमी ना कि मेरा दिमाग, मैं ऐसे सिर पकड़ के मूवी देख रहा था। ओ भाई क्या ही फिल्म बना दी है। थोड़ी सी स्टोरी बना देता हूँ। विजय सेतुपति एक नॉर्मल बार्बर हैं जिनके घर में होती है एक चोरी। चोरी होने से पहले उनके सिर पे कोई कुछ डंडे से मारता है और उनको उन तीन या चार लोग आते हैं उनके उनके घर पे, मतलब उनको पकड़ने, उनको मारने। तो उनको उनमें से एक का ना एक बड़ा ही आ, जबरदस्त फीचर याद रह जाता है कि उसकी पीठ पे कान है। अब ये क्या है ये आपको मूवी देख के पता चलेगा, बट उनको वैसे किसी की शक्ल याद नहीं है क्योंकि उनके सिर पे डंडा मार दिया जाता है। अब गुम क्या हुआ है, चोरी क्या हुआ है, ऐसी चीज चोरी हुई है जिसको ढूंढने के लिए उन्होंने पुलिस को पांच लाख तक की रिश्वत देने का भी निर्णय कर लिया और दे भी दी। वो चीज जो चोरी हुई है वो है डस्टबिन। जी हाँ, विजय सेतुपति के घर से एक डस्टबिन चोरी हुआ है जिसकी रिपोर्ट को लेके वो पुलिस के पीछे पीछे भाग रहे हैं, पुलिस से रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि इसको ढूंढ के दो, ये मेरे लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसने मेरी बच्ची की जान बताई। अब ये वाली स्टोरी क्या है ये भी आपको मूवी देख के पता चलेगा।
इसी के पैरेलल एक और स्टोरी चल रही है जहां पे एक किलर है जो कि घर पे आता है, सारे घर वालों को बंदी बनाता है, किचन में जाता है, अपने मनपसंद का खाना बनाता है, उनके सामने बैठ के खाता है, फिर उनको गोली मार के मार देता है। अब ये दोनों स्टोरियां कैसे जुड़ती हैं, क्या मूवी में ट्विस्ट आता है, विजय सेतुपति और अनुराग कश्यप कैसे आमने सामने आते हैं, क्यों डस्टबिन इतना इंपॉर्टेंट है, क्यों साइको किलर इस तरीके से मारता है, इतने सारे सवालों के जवाब आपको सारे मूवी देख के पता चलेंगे। मैं आपका मजा खराब नहीं करूंगा, बस मैंने ये review इसीलिए बनाया है कि मैं आपको बोल सकूं कि इस मूवी को मिस मत करना। It is an ultimate movie. अगले 10-20 साल और पिछले 10-20 साल ऐसी मूवी ना आई है ना आएगी, क्योंकि ये सोच पाना ना हर किसी के बस की बात नहीं है। अगर आपको अंधाधुन पसंद है ना तो ये अंधाधुन से समझ लो 100 लेवल ऊपर है। मतलब कमाल का सिनेमा यार, विजय सेतुपति भाई ये क्या बना दिया आपने, कहां से आ गया, कोई प्रमोशन नहीं, कोई खास कुछ नहीं, सडनली ये बॉम्ब फोड़ दिया। And I believe this is one of the best movies मैंने अपनी जिंदगी में जो देखी है। एंड मैं आपको भी at the end of the day यही बोलना चाहूंगा कि ये मूवी मिस मत करना। इसको मैं कोई स्टार नहीं दूंगा, अगर दूंगा भी तो 5 आउट ऑफ 5 स्टार है यार। अमेजिंग अमेजिंग कमाल की मूवी है। अभी जाओ जाके देखो और कमेंट में मुझे thank you बोलने जरूर आना कि मैंने आपको ये मूवी रेकमेंड की थी। और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना।